Welcome back everyone and यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं रूट मोबाइल लिमिटेड के बारे में। देखिए रूट मोबाइल पर्सनली हमें भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है company O T T O T T businesses को भी केटर करती है एंड ओ टी पी का जो है वो इनका मेन बिजनेस है। इसके अलावा जो मैसेजेस के थ्रू जो आजकल अगर आप देखेंगे मैसेजेस जो हैं किसी भी वेरिफिकेशन के लिए अगर आप यहाँ पे अमेज़न पे भी साइन इन करते हैं तो उसके लिए भी आपको ओटीपी चाहिए। तो बिज़नेस तो कंपनी का बहुत बढ़िया है, कंपनी की मैनेजमेंट बहुत अच्छी थी। मैनेजमेंट ने एग्जिट लिया है इस कंपनी से सिक्स थाउजेंड करोड़ का जो स्टेक सेल ऑफ करा है, जिसकी वजह से यहाँ पे आप देखेंगे ये वाले दिन पे कैंडल भी बना था इस तरीके का, इतना मेजर वॉल्यूम प्रेशर आया था। एंड uh, देखो, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है अगर कोई छः हज़ार करोड़ देकर एक कंपनी खरीद रहा है तो डेफिनेटली उनके पास में भी उस तरीके की एक्सपर्टीज़ एंड नॉलेज होगी, तो वो मुझे इसलिए कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं लगता। हाँ, बट सिंगल डे पे उस न्यूज़ ने इफेक्ट करा स्टॉक को, ये चीज़ें तो मार्केट के अंदर चलती ही रहेंगी। मार्केट कैप 9500 करोड़ का है। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले भूल जाते हैं, एपिसोड पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और लाइक कर दोगे तो हमारा दिन ही बन जाएगा। एक कॉर्पोरेट एक्शन भी है वैसे, डिविडेंड है एक नया। 9500 करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का भी 27 पे, इंडस्ट्री का भी 34 पे है, तो ये एक हेल्दी साइन है। प्राइस टू बुक भी अगर आप देखोगे 5.27 पे है। सेल्स ग्रोथ ज़बरदस्त आ रही है। रिसेंटली न्यूज़ आई थी इन्होंने वोडाफोन आइडिया के साथ में जो है इंटरनेशनल बिजनेस मैनेज करने का A to P S M S traffic जो है ये लोग मैनेज करने वाले हैं वोडाफोन आइडिया का। देखो, अच्छी चीज़ है, बट ये रूटीन बिजनेस वाली चीज़ है, एक न्यूज़ के बेसिस पे कोई ज़्यादा इतना फ़र्क नहीं पड़ता। एंड बिजनेस देखो, मैं आपको डेफिनेटली एक चीज़ सजेस्ट करूँगा, अगर आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में इंटरेस्टेड हैं इसका बिजनेस पढ़िए, क्योंकि हमें लगता है इसके बिजनेस के अंदर जिस नीश के अंदर ये कंपनी है वहाँ पे ग्रोथ बहुत सॉलिड आने के चांसेस है आने वाले ईयर्स में। तो that is one thing. जून 2022 के अंदर 729 करोड़ की सेल थी, फिगर्स बढ़ के 967 करोड़ तक देखने को मिले। नेट प्रॉफिट 71 करोड़ से बढ़ के यहाँ पे 92 करोड़ तक जाता हुआ नजर आया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी एक परसेंट का जंप है, जो कि एक काफ़ी अच्छा साइन है। अगर हम लोग यहाँ पे एनुअल सेल्स की बात करते हैं तो ग्रोथ जिस तरीके की आ रही है कंपनी में वो फिनोमिनल है। एंड स्पेशली आप देखेंगे कोविड ईयर्स के बाद में एक्विजिशन लेड भी है थोड़ी सी कंपनी। रिसेंटली मैनेजमेंट ने काफ़ी सारी कंपनीज को एक्वायर करा था मिडिल ईस्ट के अंदर, तो वो भी एक अच्छा साइन है। कंपनी अगर ग्रो कर पा रही है स्पेस पे तो that is good thing. Although जो बिजनेसेस प्योरली एक्विजिशन लेड होते हैं उनमें हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, बट यहाँ पे मैनेजमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड वो लोग ग्रोथ के हिसाब से है, तो हमें लगता है यहाँ पे वो प्रॉब्लम नहीं है।
यहाँ पे नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे ज़बरदस्त एंड जिस तरीके से यहाँ पे ईपीएस बढ़ा है कंपनी का, वही प्राइमरी रीज़न है जिसकी वजह से स्टॉक का पी कॉन्ट्रैक्ट हुआ है एंड हमें फिफ्टीन हंड्रेड के प्राइस पे भी स्टॉक जो है एक अच्छे प्राइस पे हमें नज़र आता है। अगर हम लोग यहाँ पे बोरोइंग्स की बात करें, सिर्फ 140 करोड़ के हैं, उसके अगेंस्ट में 1700 करोड़ के हैं। हाँ, फिगर्स अगर आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि यार कंपनी 2022 के अंदर ऑलमोस्ट डेट फ्री थी, अभी थोड़ा सा लोन लिया है। हमें लगता है ये कोई प्रॉब्लम नहीं है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए, इसके पास में अच्छा मैनेजमेंट है एंड कैश फ्लो इतना है कि कंपनी ईजिली इसे पे ऑफ कर सकता है। प्रमोटर्स के पास में 58% ऑफ द कंपनी है, एफ I S ने स्टेक को ऐड किया है, डी I S ने स्टेक को कम किया है यहाँ पे, एंड पब्लिक के पास में 13.53% ऑफ द स्टेक है। आइए कॉर्पोरेट एक्शन देखते हैं। सिक्स्थ ऑफ सितंबर 2023, दो रुपये का एक नया डिविडेंड है। इस साल के अंदर अगर आप देखेंगे यहाँ पे ग्यारह रुपये का डिविडेंड ऑलरेडी कंपनी दे चुकी है, तो which is also a good thing for its share holder. But हमें लगता है ये कंपनी ऐसे स्टेज पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा डिविडेंड्स नहीं एक्सपेक्ट करने चाहिए। देखिए यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकडाउन देखने को मिला, उसके बाद में स्टॉक ने जो है कंसोलिडेशन जोन बनाया एंड अब जो हमें लगता है वो फाइनली जोन ब्रेक करता हुआ स्टॉक ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा है। बट अभी भी हम लोगों ने इसके अंदर एक इनिशियल पोजीशंस को ऐड नहीं किया, उसके पीछे मैं आपको रीज़न बताता हूँ अभी। उससे पहले आप ये देखिए कि ये जो जोन है स्टॉक अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया है एंड हमें इसी जोन के अंदर थोड़े से प्रॉब्लम है। हमें लगता है ये जोन अगर ब्रेक करता है स्टॉक सोलह सौ सत्तर रुपये का, तो इसके ऊपर हम लोग डेफिनेटली पोजीशंस बनाने में इंटरेस्टेड होंगे। बट अगर वापस से स्टॉक इसी लेवल से नीचे ड्रैग डाउन हो जाता है तो फिर हम लोग अभी के लिए स्टॉक को अवॉइड करेंगे। वैसे आपको बता दें हम लोग इस स्टॉक को होल्ड करते हैं बट वो लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के अंदर है हमारे एंड उसकी एवरेज प्राइस बहुत अच्छी है, तो वहाँ पे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। 1150 के आसपास में है, somewhere close down to that level. ये जो हम आपसे बात कर रहे हैं, हम लोग पर्सनल लेवल पे स्विंग ट्रेड के हिसाब से बात कर रहे हैं, एक छोटे जोन्स के लिए बात कर रहे हैं। तो सोलह सौ सत्तर रुपये के ऊपर स्टॉक निकल जाता है तो हम लोग पोजीशन बनाने की चेष्टा करेंगे एंड दो हज़ार पचास रुपये तक के जोन्स रह, रहते हुए नज़र आ सकते हैं। देखिए मैं आपको यूजुअली अपने वीडियोस में कहता हूँ कि ब्रेकआउट पे जब भी हम लोग स्टॉक्स बाय करते हैं तो वो एक इशू है जो रह जाता है कि कहीं ना कहीं उसके बाद में स्टॉक थोड़ा सा लैग करता है ब्रेकआउट देने के बाद में। बट मुझे लगता है कि कि किन्हीं किन्हीं स्टॉक्स में आपको ये चीज़ जो है स्ट्रैटेजी फॉलो पर्सनली हम लोग करते हैं एंड हमें लगता है यहाँ पे बॉटम आउट हो गया है। यहाँ पे एक इनिशियल पोजीशन हम लोगों ने ऐड करी है बट 1670 के ऊपर एक मेन पोजीशन हम लोग थोड़ी सी ऐड करेंगे एंड दो हज़ार पचास रुपये तक के टारगेट्स यहाँ से हमें पहले नज़र आ रहे हैं। तेईस सौ चालीस रुपये का नेक्स्ट जोन है यहाँ से एंड वो स्टॉक का ऑल टाइम हाई भी है। अगर वो स्टॉक ब्रेक करता है तो फिर ऊपर जाता हुआ और ज़्यादा नज़र आ सकता है, बट उसके लिए थोड़ा सा हमें लगता है टाइम है एंड मार्केट को भी फुल फ्लेजेड मोमेंटम में आना पड़ेगा in order to stock perform that way, तो वो एक फैक्टर है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर पसंद आता है तो, एंड फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में। तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।